Welcome everyone. तो स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। आज है twenty of January twenty twenty three और हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वो है Supreme Court collegium firm on appointing gay lawyer as high court जज। अब एक गे लॉयर को first time in the history of India आप कह सकते हैं कि किसी गे लॉयर को अपॉइंट किया है as a जज ऑफ अ हाई कोर्ट। अब अगर बात करें यहाँ पे जो एक शख्स हैं सौरभ किरपल, इनके अपॉइंटमेंट में काफ़ी चर्चा चल रही थी। इसकी काफ़ी वजह हैं। एक रीज़न तो ये है कि जब इनको अक्टूबर थर्टीन ट्वेंटी सेवनटीन में उनको रिकमेंड किया गया दिल, दिल्ली हाई कोर्ट के जज के लिए जो ताकि ये क्या करें कि दिल्ली हाई कोर्ट के जज अपॉइंट हो सकें, तो तब इनको वहाँ पे अपॉइंटमेंट जो है इनका नहीं किया गया। नवंबर 11 2021 में अप्रूव कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने, जो सुप्रीम कोर्ट कोलिजियम था उन्होंने अप्रूव किया कि इनको क्या है कि किया जाए अपॉइंट। लेकिन फिर दोबारा नवंबर 25 2022 में जो डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस है उन्होंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट का कोलिजियम है वो फिर से रिकन्सिडर करेगा कि इनको अपॉइंट करना है जज या नहीं। अब आप सोच रहे होंगे कि इनके अपॉइंटमेंट में इतनी प्रॉब्लम क्यों आई। पहली बात तो ये थर्ड जेंडर से बिलोंग करते हैं। यहाँ पे आपको दिया गया था जो ये हमारा आज का टॉपिक है कि अपॉइंटमेंट किसका हुआ है, जो अब क्लियर कर दिया गया है वो है एक गे लॉयर थे जो उनको अब हाई कोर्ट का जज अपॉइंट किया जाएगा। अब 2017 से लेकर 2020 तक ये जो सब चला, ये इसलिए क्योंकि ये तो थर्ड जेंडर से बिलोंग करते हैं, लेकिन इंडिया में जो आप कह सकते हैं जो सेम सेक्स मैरिज है वो अलाउड नहीं है। तो इन्होंने बिल्कुल पब्लिक में कहा था कि एक स्विस के सिटीज़न हैं, उनके साथ इनका रिलेशनशिप है, तो उस वजह से जो इंडिया में है जो सेम सेक्स मैरिज जो है वो अलाउड नहीं है, इसको रिकग्नाइज़ नहीं किया गया है। तो इसलिए काफ़ी प्रॉब्लम हो रही थी कि देखो जो होमोसेक्सुअलिटी है उसको तो डिक्रिमिनलाइज कर दिया गया है, लेकिन इंडिया में जो है सेम सेक्स मैरिज अलाउड नहीं है। तो अगर एक अगर इनको हाई कोर्ट का जज अपॉइंट कर दिया जाता है, अगर ऐसा शख्स खुद ही इस लॉ के ख़िलाफ़ है तो उसको जज अपॉइंट कैसे किया जाए। लेकिन अब जो है क्लियर कर दिया गया है कि जो वो स्विस नेशनल हैं, ऐसा कुछ उनके साथ इनका मैरिज वाला रिलेशन नहीं है। उसके बाद जो सेकंड चीज़ है कि उनका जो कंट्री की सिक्योरिटी के अगेंस्ट भी जो वो सिटीज़न है जिनके साथ इनका रिलेशनशिप है उससे कोई ख़तरा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं रॉ के थ्रू सब क्लियर की गई और उसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट के जो कोलिजियम है उन्होंने इनको कंसीडर किया गया कि इनको जो है अपॉइंट किया जाए हाई कोर्ट दिल्ली का जज।
तो नेक्स्ट है हमारा जो टॉपिक वो है presence of POCSO victims during bail hearings has adverse impact on their psyche. Delhi high court ने कुछ रूल्स और रेगुलेशंस बनाए हैं कि जिन बच्चों के साथ, जैसे आपको पता है पॉक्सो क्या होता है कि अगर छोटे बच्चों के साथ कोई ऐसी ज़्यादती हो, जैसे पॉक्सो जो है the protection of children from sexual offences act, कि इसके थ्रू जितने भी बच्चों के साथ ऐसा कुछ होता है, उनको सेक्सुअली असॉल्ट किया जाता है, मोलेस्ट किया जाता है, उनके साथ कोई भी ज़्यादती होती है, तो उनका जो हाई कोर्ट में ला, जब उनको किसी कोर्ट में लाया जाता है, किसी भी कोर्ट में, तो उनको अक्यूज़ के सामने लाया जाता है, तो उनको एक ट्रॉमा से गुजरना पड़ता है, उनके लिए काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो ये सारी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हाई कोर्ट दिल्ली ने कुछ रूल्स और रेगुलेशन बनाए हैं। काफ़ी सारे रूल्स और रेगुलेशन में उनमें जो ये है कि एक इन चैम्बर हियरिंग या ऑनलाइन उनको जब वो इस जो ताकि उनको कोर्ट में ख़ुद ना आना पड़े, वो ऑनलाइन आप कह सकते हैं वो अपना जो बयान है वहाँ पे दे सकते हैं कोर्ट में। और दूसरी बात यह है कि ताकि वही के ताकि उनको फ़िज़िकली वहाँ पे ना होना पड़े अपेयर, वो वर्चुअली भी कोर्ट में अपेयर हो सकते हैं और ताकि उनको अक्यूज़ जो है उसके सामने ना लाया जाए, क्योंकि उनको फिर से वो प्रॉब्लम जो है उस ट्रॉमा से बच्चों को गुजरना पड़ता है। तो ये कुछ रूल्स और रेगुलेशंस हैं जो पॉक्सो के अंडर हाई कोर्ट दिल्ली ने जो रेगुलेशंस और ये नई बनाए हैं। तो नेक्स्ट है हमारा आज का एडिटोरियल, काफ़ी इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, ये भी पॉक्सो के ही रिलेटेड है। अब इसमें चीज़ दी गई है कि कितना अकाउंटेबिलिटी है जो हमारा पॉक्सो एक्ट है, इसमें जो लॉज हैं, जो तरीका है इसको इन्वेस्टिगेट करने का, जो टाइम पीरियड है, इस सब के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है। अब पॉक्सो के अंडर सिर्फ फीमेल चिल्ड्रन के साथ ही नहीं बल्कि मेल चिल्ड्रन के साथ भी बहुत सारे जो मेल चिल्ड्रन हैं उनके साथ भी बहुत सारे ऐसे केसेस हुए हैं। अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में जो मेल चाइल्ड विक्टिम्स हैं वो कितने थे? एक हज़ार। एक हज़ार पॉक्सो केसेस थे जो थे, अगर टोटल की बात करें तो उसमें से थे वो ज़ीरो पॉइंट एट परसेंट। तो ये जो प्रॉब्लम है ये काफ़ी ज़्यादा है जो बच्चों के साथ हो रही है। अब इस पर कोई इतना स्ट्रिक्ट जो है, जो इन्वेस्टिगेशन का जो टाइम पीरियड होता है अगर वो दो महीने है, फॉर एग्जांपल वो है टू मंथ, तो उन दो महीनों में अगर इन्वेस्टिगेशन अच्छे से नहीं हो पाती है, लेकिन जो प्रेशर होता है कि आपको दो महीने के अंदर ही जो है इन्वेस्टिगेशन और पूरा जो पूरा प्रोसेस है वो कंप्लीट करना है, तो उसमें अकाउंटेबिलिटी जो है वो उतनी नहीं होती, तो जो इन्वेस्टिगेशन है वो अच्छे से नहीं हो पाती है। उसके अलावा एक जो प्रॉब्लम है कि देखिए अगर ऐसा किसी बच्चे के साथ गलत हुआ है तो क्या होगा कि उनको इन्वेस्टिगेट करेंगे एक वीमेन सब इंस्पेक्टर। जो वीमेन सब इंस्पेक्टर हैं वो क्या करेंगे इनको according to the POCSO act कि वुमेन सब इंस्पेक्टर उनके घर जाएंगी या फिर जो उनको अप्रोप्रिएट जगह लगती है वहाँ पे जाएंगी, जाके उनसे पूरा उस बच्चे से इन्वेस्टिगेशन करेंगे कि जो जो इंसिडेंट हुआ है उसके बारे में। लेकिन हमारे पास अगर आप बात करें तो सिर्फ आप कह सकते हैं हार्डली टेन परसेंट जो है फीमेल पुलिस स्टाफ है। तो अगर इतने कम फीमेल पुलिस स्टाफ है आपके पास तो आप ऐसी चीज़ों से कैसे डील करेंगे? ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है। तो इसी चैलेंज को आप कह सकते हैं कि ओवरकम करने की बात की है इस एडिटोरियल में।
तो आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं हमारे जो आज के एक चलो एक और ये हमारा आज का एक एडिटोरियल है थोड़ा बहुत, इसको हम एडिटोरियल एक हमारा एक आर्टिकल है, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं कि जो पीएम जेसिंडा एड एडन हैं, जो न्यूजीलैंड की पीएम है तो वो अपनी पोस्ट छोड़ने जा रही हैं। वो कह रही हैं कि मतलब अब वो क्विट कर रही हैं, वो रिज़ाइन कर रही हैं तो उनकी जगह जो है नए प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट किया जाएगा जब नया इलेक्शन कंडक्ट करेंगे। तो हमारे आज के कुछ क्वेश्चन हैं। हमारा फ़र्स्ट क्वेश्चन है that the great poet Tulsidas lived during the period of which of the following emperor. जो तुलसीदास थे पोइट, वो किस जो आप कह सकते हैं किस एम्परर के टाइम पीरियड में थे। तो हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है वो Akbar, then Jahangir, then Harsha, then Chandragupta Maurya. तो हमारे फ़र्स्ट क्वेश्चन का फ़र्स्ट क्वेश्चन का आंसर है अकबर। सेकंड क्वेश्चन है हमारा who among the following had constructed Gol Gumbaz. Gol Gumbaz जो है वो किसने कंस्ट्रक्ट किया है? तो इसका आंसर है मोहम्मद अली आदिल शाह। मोहम्मद आदिल शाह ने कंस्ट्रक्ट किया है गोल गुम्बज। आज के लिए इतना ही। हमारा टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लिए ताकि आपको ये पीडीएफ मिल सके ईजिली और आप अपने नोट्स बना सकें। Thank you so much and don't forget to subscribe. Thank you so much and take care.